हाय दोस्तों, वेलकम है आप सबका हमारे किचन चैनल वीएमएल किचन पे। और आज हम आप सबको बताएँगे कि होटल रेस्टोरेंट्स में जो मटर पनीर की बढ़िया सब्जी बनती है ना, वो कैसे बनाते हैं। आपको बस एक काम करना है, आपको इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को पूरा देखना है, जिससे आप इसे घर पर आसानी से बना सकें। हमने लिया 300 ग्राम के करीब छिली हुई मटर, तीन कटे हुए टमाटर और तीन कटी हुई प्याज। प्याज के अंदर हमने डाला है पाँच छः कलियाँ लहसुन की, एक छोटी सी अदरक का पीस और डालिए दो कटी हुई हरी मिर्च। और साथ ही हमने लिया है 300 ग्राम के करीब पनीर। मसालों में हमने घर के नॉर्मल मसाले लिए हैं। हमने लिया है लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, किचन किंग मसाला, नमक, साबुत धनिया पिसा हुआ और जीरा। अब हमें सबसे पहले तैयार करना है मिक्सचर, जिससे हम ग्रेवी बनाएँगे। तो हमें क्या करना है, एक पैन लेना है और गैस पे रख देना है और गैस फ्लेम को कर देना है ऑन, हाई पे रखना है हमें। अब इसमें हम डालेंगे बड़े ढाई कड़छे के बराबर तेल और उसके बाद जब ये गर्म हो जाए ना, तो हम इसमें डालेंगे जो हमने प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च काट के रखी है वो, और इसे चलाएँगे थोड़ी देर के लिए। हल्के हाथ से हमें इसे चलाते रहना है। जब ये हल्का हल्का सोटे हो जाए तो उसके ऊपर हमने डालना है टमाटर के कटे हुए पीसेस और इसे थोड़ी देर के लिए फिर से चलाना है। अब हमें इसमें डालना है एक छोटी चम्मच के करीब नमक और इसे थोड़ी देर फिर से चलाना है। अब हम इसे ढक के रख देना है और फ्लेम को कर देना है मीडियम पे। 10 से 12 मिनट तक हमें इसकी ऐसे ही पकाई होने देनी है। उसके बाद हम इसको उठा देंगे ढक्कन को और इसे थोड़ी देर के लिए फिर से चलाएँगे। फिर हम गैस फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। आप देख ही सकते हैं हमारा मिक्सचर हो गया है ठंडा और अब हम मिक्सी के अंदर डाल के इसकी पिसाई कर लेंगे।
हमें इसकी बारीक पिसाई करनी है और अच्छी तरह से करनी है। आप देख ही सकते हैं कि हमने कैसी पिसाई की है। अब हम इसे रख देंगे एक साइड में। हमारा मिक्सचर तो हो गया है तैयार। अब हम तैयार करेंगे ग्रेवी। आपको वही पैन ले लेना है जिसमें आपने मिक्सचर तैयार किया था। उसमें डालना है डेढ़ कड़चे के बराबर तेल और उसमें डालना है डेढ़ चम्मच के करीब जीरा, जब तेल गर्म हो जाए। उसके बाद हमें इसमें जो मिक्सचर तैयार किया था वो डाल देना है और इसे हमें चलाते रहना है। चलाने में कोई कोताही ना बरते, क्योंकि हमने इसकी जो पकाई करनी है ना, वो ऐसे ही करनी है। चलाते चलाते पकाई करते हुए अब हम इसके अंदर डालेंगे मसाले। हमने इसके अंदर डाला है डेढ़ छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी और दो छोटी चम्मच के करीब साबुत पिसा हुआ धनिया, एक छोटी चम्मच किचन किंग मसाला और नमक डालना स्वाद अनुसार। नमक ज़्यादा मत डालिएगा क्योंकि नमक हमने पहले मिक्सचर तैयार किया था, तब भी डाल दिया था। अब हमें इसे चलाते रहना है अच्छे तरीके से ताकि मसाले की भी अच्छी तरीके से पकाई हो जाए। अब हम डालेंगे इसके अंदर घर के दूध की मलाई एक कटोरी। आप इसकी जगह अमूल फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं। अब हमें इसे चलाते रहना है और इसकी अच्छी तरह से पकाई कर देनी है। लो जी, तैयार हो गई हमारी ग्रेवी। अब हम इसके अंदर डालेंगे मटर के दाने 300 ग्राम जो हमने लिए थे। अगर आपने फ्रेश जो मटर होती है वो ली है तो ठीक है, अगर आपने ली है सफल मटर तो उन दानों को आप पहले थोड़ी देर के लिए उबाल लीजिएगा, हल्का हल्का वो नरम पड़ जाए ना तो उसके बाद आप उसे यूज करिएगा। आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हम मिक्सचर वाला जो जग था उसमें थोड़ा पानी डाल के और जो पानी बनाया उसको इसके अंदर डाल देंगे और ग्रेवी को थोड़ी देर चलाते रहेंगे और उसके बाद हम इसे ढक के रख देंगे और, और फ्लेम को कर देंगे हम हाई पे। पाँच से दस मिनट हाई फ्लेम पर ढक के पकाई होने के बाद अब हम इस पे डालेंगे पनीर के पीसेस जो हमने काट के रखे हुए हैं। आप कोई भी पनीर ले सकते हैं, पर मैं आपको एडवाइस दूंगा आप लीजिएगा मलाई पनीर। मलाई पनीर में कुछ ज़्यादा ही टेस्ट आता है। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए चलाएंगे हल्के हल्के हाथों से और थोड़ी देर पकाई करेंगे इसको ढक के और फ्लेम को कर देंगे मीडियम पे।
थोड़ी देर ढक के पकाई होने के बाद हम इस प्लेट को उठा लेंगे और हम चेक करेंगे कि हमारी तैयार हुई है ना मटर पनीर की सब्ज़ी। देख सकते हैं आप, अच्छी तरह से ग्रेवी ने तेल छोड़ दिया है और हमारी जो मटर पनीर की सब्ज़ी है वो बहुत ही लाजवाब दिखाई दे रही है। आप देख ही सकते हैं, बढ़िया तरीके से तैयार हुई है, बिल्कुल बढ़िया पकाई हुई है। अब हम गैस फ्लेम को कर देंगे ऑफ। इस वीडियो को बनाने में हमने बहुत मेहनत की है। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट बिल्कुल ज़रूर करिएगा और शेयर भी करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, क्योंकि हम आप सबके लिए अच्छी अच्छी नई नई रेसिपीज़ की वीडियो लाते रहते हैं।